नमस्कार, मैं दिव्या, Bihari news में आपका स्वागत है। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। नीतीश कैबिनेट की बैठक में इतने एजेंडों पर लगी मुहर। आज है राष्ट्रीय मतदाता दिवस, जानिए इससे जुड़ी ये खास बातें। Bihar की बेटी Priyanka को दिल्ली गणतंत्र दिवस के परेड में शामिल होने का मिला निमंत्रण। जल्द नेपाल के Janakpur और Kathmandu के लिए Bihar से शुरू होंगी बस सेवा। अब पटना से Ayodhya train से जाने वाले यात्री नहीं होंगे लेट। इसके साथ ही बढ़ते हैं शाम तक की बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। Bihar की बेटी Priyanka को दिल्ली गणतंत्र दिवस के परेड में शामिल होने का मिला निमंत्रण। सारण में तरैया प्रखंड के डेवरी पंचायत की मुखिया Priyanka सिंह को नई दिल्ली में आयोजित गणतंत्र दिवस के अवसर पर परेड में शामिल होने को लेकर निमंत्रण दिया गया है। सारण में Priyanka पहली ऐसी महिला बन चुकी हैं जिन्हें दिल्ली में गणतंत्र दिवस के अवसर पर पंचायती राज मंत्रालय ने आने के लिए निमंत्रण भेजा है। बता दें कि एमबीए की पढ़ाई पूरी करने के बाद महिंद्रा एंड महिंद्रा और इंडिगो एयरलाइंस जैसी कंपनी में नौकरी छोड़कर Priyanka ने गांव का रुख किया और यहां चुनाव लड़ी और अब महिलाओं के लिए मिसाल के तौर पर खड़ी हैं। दरअसल Priyanka ने Bihar की 25 महिला जनप्रतिनिधियों का प्रतिनिधित्व संसद भवन में महिला सशक्तिकरण को लेकर आयोजित सेमिनार में किया था। इसके अलावा इन्हें महिला फ्रेंडली पंचायत के सम्मान से जयपुर में आयोजित दो दिवसीय राष्ट्रीय कार्यशाला के दौरान पंचायती राज विभाग भारत सरकार द्वारा सम्मानित किया गया था। इन्होंने लगातार घूम घूम कर शिक्षा और स्वास्थ्य के प्रति पंचायत वासियों को प्रेरित करने का काम किया है। आज है राष्ट्रीय मतदाता दिवस, जानिए इससे जुड़ी ये खास बातें। आज राष्ट्रीय मतदाता दिवस है। आज के ही दिन भारत में निर्वाचन आयोग की स्थापना वर्ष 1950 में हुई थी। हालांकि पूरे देश में इस दिवस को वर्ष 2011 से मनाया जाता है। हर साल हम इसे एक नए थीम के साथ मनाते हैं। राष्ट्रीय मतदाता दिवस के अवसर पर इस बार का थीम है nothing like voting, I vote for sure, यानी वोटिंग करने जैसा कुछ नहीं है, मैं निश्चित रूप से वोट करता हूं। हर बार नए नए थीम को रखने का उद्देश्य है चुनावी प्रक्रिया में भाग लेने के युवा प्रोत्साहित हो सके और अपने वोट के महत्व को पहचान सके। बता दें कि आपका एक वोट राष्ट्र निर्माण में बहुत बड़ी भूमिका निभाता है। चलिए आज के इस अवसर पर हम आपको चुनाव से जुड़ी कुछ रोचक चीजें बताते हैं। आपने देखा होगा कि जो लोग वोट देने जाते हैं उस व्यक्ति के बाएं हाथ के तर्जनी उंगली पर नाखून और उंगली के ऊपर स्याही लगाए जाते हैं। इसकी वजह है फर्जीवाड़े को रोकना, ताकि कोई दोबारा या गलत तरीके से मतदान ना कर सके। लेकिन यदि किसी के पास बाएं हाथ नहीं है तो उसके दाएं हाथ पर भी लगाए जा सकते हैं और यदि किसी की उंगली नहीं है तो इस स्थिति में हाथ के ऊपरी हिस्से पर चुनावी स्याही लगाई जाती है। यदि किसी के हाथ ही नहीं है तो उसके पैर के अंगूठे में भी चुनावी स्याही लगाई जा सकती है। नीतीश कैबिनेट की बैठक में इतने एजेंडों पर लगी मुहर। आज नीतीश कैबिनेट की बैठक पूरी की जा चुकी है। बैठक काफी कम समय में ही समाप्त हो गई। मीडिया में चल रही खबरों के मुताबिक इस बैठक में तीन एजेंडों पर मुहर लगी है, जिसमें पहला रहा बजट सत्र के दौरान पेश होने वाला बजट, दूसरा सप्लीमेंट्री बजट को लेकर फैसला था, वहीं तीसरा प्रस्ताव राज्यपाल के संबोधन को लेकर था। मीडिया में चल रही खबरों के मुताबिक इस बैठक में कुछ एजेंडे ऐसे भी रहे जिन पर सहमति नहीं बन पाई है। हालांकि बैठक इतने कम देर क्यों रही, इसे लेकर फिलहाल कोई खबर सामने नहीं आई है। नियोजित शिक्षकों के सक्षमता परीक्षा के ये होंगे पैटर्न। नियोजित शिक्षकों के सक्षमता परीक्षा की तिथि जारी की जा चुकी है।
परीक्षा के दौरान 150 अंक 150 बहुवैकल्पिक प्रश्न पूछे जाएंगे। इसमें कोई नेगेटिव मार्किंग नहीं होने वाली है। वहीं परीक्षा को लेकर माध्यमिक शिक्षा निदेशक कन्हैया कुमार श्रीवास्तव जो निर्देश जारी किए हैं, उनके मुताबिक कक्षा एक से पाँच तक शिक्षकों के लिए 150 प्रश्न पूछे जाएंगे। इसमें भाग एक से भाषा से 30 प्रश्न होंगे, भाग दो में सामान्य अध्ययन से 40 प्रश्न होंगे, भाग तीन में सामान्य विषय से 80 प्रश्न पूछे जाएंगे। वहीं कक्षा छह से आठ, नौ से दस और ग्यारह से बारह की बात करें तो यहाँ शिक्षकों के लिए भाग एक में भाषा से तीस प्रश्न, भाग दो में सामान्य अध्ययन से चालीस और भाग तीन में संबंधित विषय से अस्सी प्रश्न पूछे जाएंगे। बता दें कि आवेदन शुल्क के रूप में परीक्षार्थियों से ग्यारह सौ रुपये लिए जाएंगे। जल्द नेपाल के Janakpur और Kathmandu के लिए Bihar से शुरू होगी बस सेवा। Bihar के लोग अब आसानी से माता सीता के दर्शन के लिए नेपाल के Janakpur धाम जा सकेंगे, क्योंकि एक बार फिर से Janakpur तक के लिए Bihar राज्य पथ परिवहन निगम बस सेवा शुरू करने जा रही है। यह बस मुजफ्फरपुर होते हुए नेपाल के Janakpur तक जाएगी। बता दें कि कोरोना काल से पहले दो जोड़ी बसों का संचालन किया जाता था, लेकिन लॉकडाउन से ये सेवाएं बंद हो गई। Janakpur के अलावा बोधगया, Patna से Kathmandu के लिए भी चार बसों का संचालन किया जाएगा। ये बसें भी मुजफ्फरपुर होते हुए ही जाएंगी। इन बसों में इलेक्ट्रिक और डीजल बस शामिल रहेंगे। इस संबंध में Bihar राज्य पथ परिवहन निगम के प्रशासक अभय झा द्वारा भी अधिसूचना जारी की गई है। वहीं अंतर्राष्ट्रीय मार्गों से नेपाल के अलावा परिवहन विभाग अंतर जिला और अंतर्राज्यीय बस बहाल करने की भी योजना बना रहा। शीतलहर पर छुट्टी मामले में Patna DM ने मुख्य सचिव को लिखा पत्र। शीतलहर के कारण छुट्टी दिए जाने का मामला बढ़ता ही जा रहा है। Patna DM ने शिक्षा विभाग के मना करने के बावजूद भी ठंडे की छुट्टी स्कूलों में दे दी थी, लेकिन इसे शिक्षा विभाग ने गलत बताया था। साथ ही कानून के गलत इस्तेमाल का भी Patna DM पर आरोप लगा। अब इन मामलों को लेकर मुख्य सचिव को Patna DM ने लेटर लिखा है, जहां शीतलहर की छुट्टी पर बढ़ते विवाद को लेकर Patna DM ने मुख्य सचिव से हस्तक्षेप की मांग कर दी है। पत्र के जरिए डीएम द्वारा कहा गया है कि Patna जिला में शीत दिवस की स्थिति और कम तापमान की वजह से बच्चों के जीवन पर खतरा की आशंका है। इसको देखते हुए दंड प्रक्रिया संहिता उन्नीस सौ तिहत्तर की धारा एक सौ चौवालीस के तहत सभी प्री स्कूल, आंगनबाड़ी केंद्रों और कोचिंग संस्थानों समेत निजी और सरकारी स्कूलों में आठवीं तक की शैक्षणिक गतिविधियों पर प्रतिबंध 25 जनवरी तक विस्तारित किया गया था। लेकिन इस आदेश के कुछ समय बाद ही शिक्षा विभाग ने डीएम पर पत्र के माध्यम से नाराजगी जाहिर की, साथ ही छुट्टी के औचित्य को लेकर प्रमाण देने की घोषणा की। अब Patna से Ayodhya train से जाने वाले यात्री नहीं होंगे लेट। प्राण प्रतिष्ठा समारोह के बाद Ayodhya में रामलला का द्वार अब हर आम भक्तों के लिए खुल चुका है। कई स्पेशल ट्रेनें Bihar से Ayodhya के लिए चलाई जा रही हैं, लेकिन कई बार ट्रेन लेट होने के कारण रेलवे यात्रियों को परेशानी का सामना करना पड़ता है। ट्रेन के लेट होने की सबसे बड़ी वजह है लखनऊ, Ayodhya, कैंट, शाहगंज, जफराबाद रेल मार्ग के बीच स्टेशनों के इंटरलॉकिंग का काम न होना, जिस वजह से ट्रेनों के बीच रास्ते पर ही क्रॉसिंग होने पर रोक दिया जाता था। लेकिन अब रेलवे इस कार्य को दुरुस्त करने में लगा है ताकि Patna से गुजरने वाली ट्रेनें अपने तेज रफ्तार में दौड़ सके।
रेलवे अधिकारियों से मिली जानकारी के मुताबिक उत्तर रेलवे मुख्यालय की टीम ने इस मार्ग पर ट्रेनों की गति बढ़ाने के लिए 15 से 21 जनवरी तक स्टेशनों की इंटरलॉकिंग का काम पूरा कर लिया है, जिस वजह से पटना में दुमका के बीच जमालपुर, भागलपुर होकर कई ट्रेनों का संचालन शुरू हो चुका है। अब ट्रेनें सर पर दौड़ेंगी भी, साथ इंटरलॉकिंग का काम पूरा होने से ट्रेन अब लेट भी नहीं होंगी। गणतंत्र दिवस समारोह को लेकर पटना के इन रास्तों पर वाहन रहेंगे प्रतिबंधित। गणतंत्र दिवस समारोह को लेकर प्रशासन सख्त है। इस दिन गांधी मैदान में होने वाले समारोह को लेकर यातायात व्यवस्था भी बदले गए हैं। दरअसल सुबह सात बजे से लेकर समारोह की समाप्ति तक फ्रेजर रोड के डाक बंगला चौराहे से गांधी मैदान चिल्ड्रन पार्क तक यातायात अवरुद्ध रहेंगे। इस दौरान किसी भी वाहन को न्यू डाक बंगला रोड से एसपी वर्मा रोड तक प्रवेश नहीं मिलेगा। वहीं कार्यक्रम समाप्ति तक कोतवाली टी से पुलिस लाइन बुद्ध मार्ग पूरब की तरफ से लाने वाले सभी रास्ते बंद रहने वाले हैं। पुलिस लाइन तिराहा तक ही वोल्टास मोड़ के से उत्तर की तरफ जाने वाले वाहन विद्यापति मार्ग से बुद्ध मार्ग होते हुए आ पाएंगे। वहीं जो वाहन मालिक पास धारक होंगे केवल उन्हें ही जेपी गंगा पथ से एएन सिन्हा और गांधी मैदान की तरफ आने वाले फ्लैंक में आने की अनुमति मिलेगी। फिर फ्रेजर रोड मजहरुल हक पथ में पटना जंक्शन डाक बंगला चौराहा, कवि गुरु रविंद्र चौक से जेपी गोलंबर मौर्य होटल मोड़ तक के पश्चिमी फ्लैंक केवल राज्यपाल, सीएम, उप मुख्यमंत्री के कारकेड और इनके परिवार के वाहनों और रंगीन कार्ड धारक अति विशिष्ट अतिथियों के लिए आरक्षित रहेंगे और अन्य ऐसे और भी कई जगह हैं जहां के मार्ग अवरुद्ध रहेंगे। Bihar से इस स्कूल में Shiksha Express नाम के रेल के डिब्बे में हो रही बच्चों की पढ़ाई। Shivhar जिले के तिरानी प्रखंड के हिरमा गांव में संचालित एक उर्दू मध्य विद्यालय लोगों को काफी आकर्षित कर रहा है। इसकी वजह है विद्यालय का डिजाइन railway train की तरह होना। जब आप इस स्कूल को दूर से देखेंगे तो लगेगा मानो दूर कोई ट्रेन खड़ी हो। इस ट्रेन का नाम है Shiksha Express. इस Shiksha Express का संचालन हर रोज सुबह नौ बजे से शाम के चार बजे तक के लिए होता है। इसी ट्रेन के लिए डिब्बे के डिजाइन की बनी कक्षा से बच्चे हर रोज पढ़ने जाते हैं। अपने स्कूल के इस डिजाइन को देखकर बच्चे काफी आकर्षित भी होते हैं और इस वजह से क्लास में बच्चों की उपस्थिति भी बढ़ी है। वहीं इसे लेकर स्कूल के प्रधानाध्यापक सुधीर कुमार सिंह द्वारा बताया गया कि विद्यालय का नाम हमने Shiksha Express रखा है, जिससे बच्चे काफी उत्साह के साथ स्कूल पहुंचते हैं और स्कूल के नए लुक को देखकर खुश होते हैं। बच्चों को ट्रेन की सवारी करना काफी पसंद है। ऐसे में स्कूल आकर उन्हें काफी अच्छा लगता है और वे मन लगाकर पढ़ते हैं, जिससे बच्चों की उपस्थिति भी बढ़ी है। पहली बार Bihar में होने वाले जूनियर नेशनल सॉफ्टबॉल चैंपियनशिप को लेकर हुआ ट्रायल। Bihar में 21 से 25 फरवरी तक पहली बार इकतालीसवीं जूनियर नेशनल बालक बालिका सॉफ्टबॉल चैंपियनशिप का आयोजन किया जा रहा है। Bihar के टीम के लिए बालक बालिकाओं का ट्रायल भी किया जा चुका है। इस ट्रायल के दौरान लगभग एक सौ छियासठ बालक बालिकाओं ने भाग लिया था। यह ट्रायल पटना में संपत चक स्थित लॉ मार्टिनियर वर्ल्ड स्कूल में देखने को मिला। इस संबंध में सॉफ्टबॉल एसोसिएशन ऑफ Bihar के अध्यक्ष गौतम कनोडिया द्वारा कहा गया कि इसके बाद संभावित टीम का कैंप लगाया जाएगा और उसके बाद ही फाइनल टीम का चयन होगा। वहीं संयुक्त सचिव रूपक कुमार ने इस प्रतियोगिता को लेकर कहा कि चयन प्रक्रिया एक चयन समिति का गठन किया गया था।
बालक वर्ग में राजेश कुमार चिंटू, प्रमोद कुमार और साकेत कुमार चयनकर्ता थे। वहीं बालिका टीम में इसकी ज़िम्मेदारी साक्षी गुप्ता, सिउली कुमारी रंजन और जीनत परवीन को मिली थी। आगे उन्होंने इस आयोजन को लेकर बताया कि इसकी तैयारी शुरू की जा चुकी है। Bihar में होने वाली भारत जोड़ो न्याय यात्रा में कांग्रेस ने इन पार्टियों को किया आमंत्रित। Bihar में उनतीस जनवरी को राहुल गांधी की भारत जोड़ो यात्रा प्रवेश करने वाली है। Bihar में होने वाली ये यात्रा दो चरणों में होगी। इससे पहले चरण में सीमांचल के जिलों में शामिल किया गया है, जिसे लेकर कांग्रेस की तरफ़ से जोरों शोरों से तैयारी की जा रही है। इस यात्रा को लेकर प्रदेश अध्यक्ष लगातार कैंप कर रहे हैं। साथ ही कार्यकर्ताओं के साथ अब तक कई बैठकें भी हो चुकी हैं। इस यात्रा को लेकर कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष द्वारा कहा गया कि 30 जनवरी को राहुल गांधी की पूर्णिया में सभा होनी है। सभा में शामिल होने के लिए मुख्यमंत्री नीतीश कुमार, राजद प्रमुख लालू प्रसाद यादव और सीपीआई महासचिव दीपांकर भट्टाचार्य को आमंत्रित किया गया है। उनके शामिल होने की संभावना है। Bihar में एक मीडिया सर्वे में लोगों ने इस पार्टी को बताया अति पिछड़े वोटर्स की पसंद। Bihar के पूर्व सीएम कर्पूरी ठाकुर को भारत रत्न देने के बाद सियासत गर्माती नज़र आ रही है। हर कोई इसका क्रेडिट लेने की होड़ में है कि उन्हीं के मांगों की वजह से आज कर्पूरी ठाकुर को भारत रत्न मिला है। हर कोई कर्पूरी ठाकुर के नाम पर अति पिछड़े जाति वोट को अपने तरफ़ करने की कोशिश कर रहा। भारत रत्न के ऐलान के बाद Bihar के सियासत पर क्या इसका असर देखने को मिल सकता है? इस संबंध में मीडिया चैनल एबीपी द्वारा एक सर्वे किया गया, जिसमें यह सवाल किया गया था कि Bihar में अति पिछड़े वोटर्स की पसंद कौन है, जिसके बाद सर्वे में जवाब आए उसके मुताबिक 40 फ़ीसदी लोगों ने बीजेपी को चुना है, 16 फ़ीसदी ने जदयू को और राजद को 27 फ़ीसदी ने, वहीं कांग्रेस को इसमें 6 फ़ीसदी वोट मिले हैं और 11 फ़ीसदी ने कहा है पता नहीं। बता दें कि Bihar में अति पिछड़ों के वोट काफी महत्व रखते हैं। चुनाव के नतीजों को बदलने और बनाने में इनका सबसे बड़ा योगदान देखने को मिलता है। ममता बनर्जी के इंडिया गठबंधन से अलग होने पर गिरिराज सिंह का बयान आया सामने। ममता बनर्जी ने इंडिया गठबंधन से अलग होने की घोषणा करके विपक्षी दलों को बड़ा झटका दे दिया है। अब इसी पर केंद्रीय मंत्री और बेगूसराय सांसद ने इंडिया गठबंधन पर तंज कसते हुए कहा कि जिनको घमंड था कि जो महागठबंधन है वो संतरे की तरह ऊपर से चिकना और अंदर से फांक फांक थे। ममता बनर्जी राहुल गांधी को पीएम क्यों माने, जबकि वह खुद पीएम पद की उम्मीदवार है। वह कांग्रेस को वोट क्यों दे? आगे उन्होंने कहा कि इन लोगों में कोई भी कांग्रेस पर भरोसा नहीं करता है। ममता बनर्जी ने किसी को आश्चर्यचकित नहीं किया है। भारतीय टीम से आवेश खान हुए बाहर, अब रणजी में दिखाएँगे अपना जलवा। इंग्लैंड के खिलाफ पाँच मैचों की टेस्ट सीरीज भारतीय टीम खेल रही है, लेकिन इस दौरान विराट कोहली सीरीज के पहले दो मैचों में नहीं दिखे। बता दें कि इस इन दिनों घरेलू क्रिकेट में रणजी ट्रॉफी भी आयोजित होती दिख रही। ऐसे में विराट की जगह पर मध्य प्रदेश की टीम के स्टार बल्लेबाज रजत पाटीदार को टीम में जगह दिया गया है। उन्होंने अभी हाल में ही अपना वनडे डेब्यू दक्षिण अफ्रीका के खिलाफ किया था। वहीं इस बार इंग्लैंड के खिलाफ सीरीज में भारतीय टीम में तेज गेंदबाज आवेश खान को भी जगह नहीं मिली है। इन्हें रणजी ट्रॉफी में 26 जनवरी को होने वाले मैच के लिए रिलीज किया गया है। ये मध्य प्रदेश की तरफ से अब हिस्सा लेंगे।
जानिए आज क्या है Bihar में पेट्रोल डीजल के रेट। Bihar में आज यानी 25 जनवरी को पेट्रोल डीजल के रेट जारी कर दिए गए हैं। राजधानी Patna की बात करें तो यहाँ आज पेट्रोल की कीमत एक सौ सात दशमलव दो चार रुपये है और डीजल चौरानवे दशमलव शून्य चार रुपये है। बात करें मुजफ्फरपुर की तो यहाँ पेट्रोल की कीमत एक सौ सात दशमलव नौ आठ रुपये है और डीजल चौरानवे दशमलव सात शून्य रुपये है। भागलपुर में पेट्रोल की कीमत एक सौ सात दशमलव छः आठ रुपये है और डीजल की कीमत चौरानवे दशमलव चार तीन रुपये है। गया में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव छः एक रुपये है और डीजल की कीमत पंचानवे दशमलव तीन एक रुपये है। दरभंगा में पेट्रोल की कीमत एक सौ सात दशमलव नौ एक रुपये है और डीजल की कीमत चौरानवे दशमलव छः पाँच रुपये है। किशनगंज में पेट्रोल की कीमत एक सौ नौ दशमलव तीन पाँच रुपये है और डीजल पंचानवे दशमलव नौ नौ रुपये है। मधुबनी में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव दो छः रुपये है और डीजल की कीमत चौरानवे दशमलव नौ सात रुपये है। वहीं भोजपुर में पेट्रोल की कीमत एक सौ सात दशमलव आठ नौ रुपये है और डीजल की कीमत चौरानवे दशमलव छः पाँच रुपये है। समस्तीपुर में पेट्रोल की कीमत एक सौ सात दशमलव छः शून्य रुपये है और डीजल चौरानवे दशमलव तीन पाँच रुपये है। सिवान में पेट्रोल की कीमत की बात करें तो यहाँ एक सौ आठ दशमलव छः दो रुपये है तो वहीं डीजल पंचानवे दशमलव तीन दो रुपये है। पूर्णिया में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव सात दो रुपये है और डीजल पंचानवे दशमलव तीन नौ रुपये है। वैशाली में पेट्रोल एक सौ सात दशमलव तीन शून्य रुपये और डीजल चौरानवे दशमलव शून्य नौ रुपये है। औरंगाबाद में पेट्रोल एक सौ आठ दशमलव सात पाँच रुपये है तो वहीं डीजल पंचानवे दशमलव चार पाँच रुपये है। बांका बांका की बात करें तो यहाँ पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ रुपये और डीजल चौरानवे दशमलव सात तीन रुपये है। बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिखकर दिया था। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया उनके नाम है रवि कुमार, राम मनीष कश्यप, नुन्नू, गोलू कुमार, आर के राणा, वेद प्रकाश सिंह, धर्मवीर कुमार, नवल किशोर झा, अमरेंद्र सिंह, गोनर शर्मा, राजकिशोर महतो, एमडी साकिर हुसैन, रंजित मिश्रा, अनवर करीम खान, उमेश ऋषिदेव, वेद प्रकाश सिंह, रामाशीष, नौसाद रजा, अवधेश कुमार, पुष्पक कुमार, लक्ष्मी मेहता। इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, Bihar में बढ़ते शीतलहर से बचने के लिए आप क्या क्या उपाय कर रहे हैं? आप अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। Bihar के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहे Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को लाइक करना ना भूलें।